दोस्तों ये है Paytm कंपनी का फास्टैग और इसको आज मैं डिस्ट्रॉय करूंगा यानी नष्ट करूंगा और नष्ट करने के बाद Paytm वाले एप्लीकेशन पे इसका फ़ोटो अपलोड करूंगा। वही है फाइनल प्रोसेस। उसके बाद ही डेढ़ सौ रुपये आपके वैलेट पे वापस आएंगे और आप उसको अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर पाएंगे या किसी मर्चेंट पे भी यूज कर पाएंगे। तो चलिए सबसे पहले इसको डिस्ट्रॉय करते हैं। डिस्ट्रॉय करने का तरीका यही है, आप इसको दो पार्ट में या चार पार्ट में काट दीजिए। देखिए मैं इसको काट रहा हूँ दोस्तों कैंची से, इसको मैं चार पार्ट में काट दूंगा। देखिए फाइनल प्रोसेस हो चुका है, ये कट चुका है। अब इसमें बस एक ही प्रोसेस और बचा है, इसको एप्लीकेशन पे अपलोड करना। ये रहा Paytm का एप्लीकेशन जो कि मैंने अपने मोबाइल में ओपन कर लिया है और इसका स्क्रीन मैं आप लोगों के स्क्रीन पे शेयर कर देता हूँ। देखिए दोस्तों एप्लीकेशन ओपन हो चुका है। आपको यहाँ सर्च वाले बार में आना होगा और यहाँ पे क्लिक करके सर्च करना होगा फास्टैग। इस तरीके से आप लिखेंगे फास्टैग तो सर्च होके आप लोगों को अभी फास्टैग वाला सेक्शन मिल जाएगा। यहाँ देखिए payment sorry Paytm payment bank लिखा है, उसमें सबसे पहला वाला कॉलम है मैनेज फास्टैग, इस पर क्लिक करना होगा। इस पर क्लिक करते ही पेज चेंज हो जाएगा और अभी ये थोड़ी देर में खुलेगा, कभी कभी टाइम ले लेता है नेटवर्क इशू के कारण। देखिए दोस्तों जो भी क्लोजर रिक्वेस्ट आप लोगों ने डाला होगा उस पर उसी गाड़ी नंबर पे क्लिक करके आगे बढ़ना होगा। देखिए यहाँ क्लोजर रिक्वेस्ट मैंने डाला था, पिछले वीडियो में पूरा लाइव प्रोसेस मैंने दिखाया था कि कैसे क्लोजर रिक्वेस्ट डाला जाता है। तो फिलहाल चलिए आगे बढ़ते हैं, क्लोजर रिक्वेस्ट वाले पे क्लिक करते हैं, उसी गाड़ी पे नंबर पे क्लिक करना होगा और यहाँ व्यू ऑल पे क्लिक करना होगा। सबसे नीचे दिया है अपलोड destroyed fastag image, इसी पे आपको क्लिक करना है। देखिए दोस्तों यहाँ आ चुका है अपलोड करने का ऑप्शन, यहाँ कैमरा वाले ऑप्शन पे आप लोगों को क्लिक करना होगा। देखिए मैंने अपना फास्टैग का रिक्वेस्ट ऑनलाइन आप लोगों के सामने ही दर्ज कराया था, आज आप लोगों के सामने ही अपने फास्टैग का मैंने डिस्ट्रॉय कर दिया, नष्ट कर दिया, उसका इमेज भी आप लोगों के सामने ही अपलोड कर रहा हूँ। देखिए यहाँ कैमरा वाले ऑप्शन को चूज करना होगा। देखिए ओपन हो चुका है कैमरा। अब मैं यहाँ फ़ोटो खींच लेता हूँ जो कि फास्टैग का destroyed image है। ये हो चुका फ़ोटो क्लिक। अब यहाँ सही वाले निशान पे क्लिक करना होगा। उसके बाद आप लोगों को यहाँ अपलोड पे क्लिक करना होगा और थोड़ा सा वेट करना होगा। वेट करने के बाद आपके डिस्प्ले पे एक मैसेज आएगा। देखिए मैसेज आ रहा है, image upload सक्सेसफुली। तो दोस्तों अपलोड हो चुका है, फास्टैग का destroyed image upload हो चुका है। चलिए एक बार स्टेटस चेक कर लेते हैं। गाड़ी नंबर पे क्लिक करना होगा और देखिए जो कि destroyed image का फ़ोटो मांग रहा था वो वाला ऑप्शन अब यहाँ नहीं है जो थोड़ी देर पहले था। तो दोस्तों यहाँ आप ऊपर लिखा हुआ देख लीजिए कि आपके फास्टैग को क्लोजर रिक्वेस्ट दर्ज किया गया है और डेट भी दिया है, पूरा फॉर्मेट इंग्लिश में लिखा है और जो कि रिफंड है आपका 150 वो पाँच से सात वर्किंग डेज़ में वापस आ जाएगा। तो दोस्तों ये था Paytm के fastag को बंद करने का पूरा प्रोसेस। तो दोस्तों अगर आप लोगों ने नहीं देखा है कि शुरुआत कैसे करते हैं तो उसके लिए मैंने एक अलग वीडियो बना रखा है, जो कि वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूंगा और आई बटन पे भी आपको मिल जाएगा, जाके देख लीजिए कि Paytm fastag को बंद करने के लिए शुरुआत कहाँ से होता है और प्रोसेस पूरा क्या है। ये था destroyed image kaise upload करके फाइनल स्टेप को कंप्लीट करते हैं। तो दोस्तों चलिए प्रोसेस कंप्लीट हुआ और मैंने अपना Paytm का fastag जो कि पूर्णतः बंद भी कर दिया और मेरा पैसा भी एक सौ पचास रुपये पाँच से सात दिन में आ जाएंगे। तो दोस्तों अगर आप भी Paytm fastag को किसी भी कारण से बंद करना चाहते हैं, या तो आपने गाड़ी बेच दिया या अपने इच्छा से बंद करना चाहते हैं, तो प्रोसेस को देख के बंद कर लीजिए। पूरा स्टेप यही कंप्लीट था और लीगल प्रोसेस है, कोई इलीगल प्रोसेस नहीं है। अगर आप बंद करना चाहते हैं तो बंद कर लीजिए, अगर कंटिन्यू चालू रखना चाहते हैं तो चालू रख लीजिए, वो आपकी अपनी मर्जी है। तो चलिए प्रोसेस कंप्लीट हुआ। और दोस्तों अगर आपका कोई प्रश्न है तो कमेंट में ज़रूर लिखिएगा, मैं आपको ज़रूर जवाब दूंगा। और दोस्तों प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में किसी नई टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।